अस्सलाम वालेकुम। आज dastar e Khaas में मैं बना रही हूँ vegetable momos और वो भी कलरफुल। ये देखें, देखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं और टेस्ट में भी अच्छे होंगे। तो चलते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की तरफ। दो कप मैंने लिया है मैदा, हाफ़ टी स्पून इसमें मैं डालूँगी नमक, और ये मेरे पास रेड कलर का फूड कलर है, ये भी मैं इसमें इसी वक्त डाल के और इसको ड्राई मिक्स करूँगी ताकि अच्छी तरह से इसमें शामिल हो जाए फूड कलर। और यहाँ पर मैं डालूँगी अब टू टेबल स्पून ऑयल और टू टेबल स्पून मैं पानी डालूँगी इसके अंदर, और इनको अच्छी तरह से देखें मैं हाथ से मिक्स करूँगी। अभी पूरे तरीके से गूंदूँगी नहीं, सिर्फ इसको मिक्स करूँगी। अब इसको पानी से हम गूंद लेंगे और इसको थोड़ा सा सख्त रखेंगे, नरम नहीं करेंगे इसको, वरना फिर ये होगा कि momos हमारे ठीक नहीं बनेंगे। अब कलर मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा कलर पानी में मिला के और इसको दोबारा से थोड़ा मिक्स कर लिया गूंदते वक्त। आपको भी अगर इस तरह लगे तो कलर ऐसा आप मिला सकते हैं। और थोड़ा सा ऑयल लगा के मैं इसको दस से पंद्रह मिनट का रेस्ट दूंगी। फिलिंग के लिए बंद गोभी है एक छोटे साइज़ की, बंद गोभी ज़रा थोड़ी ज़्यादा रखिएगा, और सब्जियों से गाजर छोटे साइज़ की एक ली थी, चॉप कर ली बारीक, मटर हैं उबले हुए, एक छोटी प्याज है चॉप हुई हुई बारीक, एक शिमला मिर्च है थोड़ी सी बारीक चॉप हुई हुई, अदरक है, लहसुन है और हरी मिर्चें हैं बारीक चॉप हुई हुई, थोड़ी थोड़ी सी ली थी मैंने। ये मूंगफलियाँ हैं मेरे पास, ये मैंने डाल दी। Soya sauce two tablespoon, one tablespoon काली मिर्चों का पाउडर, और इनको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। नमक हम अभी नहीं डालेंगे वरना सब्जियां पानी छोड़ देंगी। ये अब मैंने momos स्टार्ट कर दिए हैं बनाने, उस टाइम पे मैं नमक शामिल कर रही हूँ अपने हिसाब से, आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। अब हम momos बनाना शुरू करेंगे। अब मैं एक छोटे साइज़ का बॉल लूँगी, बनाऊँगी पेड़ा, जितना बड़ा भी आपको चाहिए हो उस हिसाब से आप ले लीजिएगा। ये मैंने छोटा सा एक साइज़ का पेड़ा बनाया और इसको मैं बेल लूँगी। बहुत पतला नहीं करना, बहुत मोटा नहीं करना, बस इसको इतना रखना है कि जब हम फिलिंग डालें तो ये फटे नहीं। ये देखें आप अच्छी तरह से जो भी आपको शेप आता है आप वो दे दिएगा। मैं इस तरह का दे रही हूँ। और अब इसके अंदर फिलिंग डालूँगी, इसको बंद कर दूँगी। और मैंने वहाँ पे स्टीमर रख दिया था, पतीली में पानी डाल के उसके ऊपर मैंने स्टीमर रख दिया था, वो दस मिनट पहले मैंने रखा है। उसमें भी अच्छी तरह से देखें बॉयल आ गया है पानी में, स्टीम अच्छी तरह से इसमें जनरेट हो गई थी। अब मैं इसको ऑयलिंग करके और इसके ऊपर मैं सारा ये momos रख दूँगी और दस आठ से दस मिनट लगेंगे, ये बेहतरीन स्टीम हो जाएंगे। ये देखें कितने कलरफुल, कलर कितना अच्छा निकल कर आया स्टीम होने के बाद। बहुत कलरफुल और बहुत टेस्टी बनेंगे, फिलिंग भी बहुत टेस्टी बनेगी। पीनट्स डालने से क्रंची सा टेस्ट आएगा वेजिटेबल्स के साथ। ये देखें हमारे कलरफुल से momos तैयार हैं। तो रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और इसको ट्राई भी कीजिएगा और मुझे बताइएगा कैसी लगी। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।